जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का द Krishna classes में। तो दोस्तों आप सभी का वन दरोगा का पेपर हो चुका होगा और अभी तक सभी ने आंसर की भी चेक कर ली है। तो जैसा कि मुझे काफ़ी मैसेज आए हैं कि सर आप कैटेगरी वाइज एक वीडियो निकालिए, तो उनके कहने पर मैं एक वीडियो ला रहा हूं और जितना मुझे अनुभव है और अनुमान लगाया है, जिस हिसाब से मैंने ये पोल ग्रुप में डाले थे उस हिसाब से मैंने अनुमान लगाया है और पेपर का एनालिसिस करके कि कितना रहने वाला है मेरिट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सैंतालीस दशमलव सात परसेंट बच्चे, चौबीस हज़ार सात सौ नब्बे जो छात्र थे उन्होंने पेपर दिया एक सौ उनचालीस केंद्रों पर। तो ये दोस्तों आप सभी के लिए एक अच्छी खबर भी है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पढ़ने वाले जो छात्र हैं उन्होंने सभी ने पेपर दिया है। तो मेरिट का जो हमारा अनुमान है वो पेपर पे है और जो छात्रों ने क्विज पोल खेला है टेलीग्राम पे और अपने नंबर बताए हैं उसके बेस पे ही हमने एक अनुमानित मेरिट बनाई है और वही आप सभी को मैं बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हमारी जो मेरिट है वो दो उसमें हम रखेंगे। तो बॉयज़ के लिए हम रख रहे हैं, तो बॉयज़ के लिए सबसे पहले हम मेरिट रखेंगे और बॉय के लिए जो मेरिट रहेगी उसको हम बताएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा सा पेन नहीं चल रहा है, तो मैं आप आइडिया लगा देना, बॉयज़ के लिए ये रहेगी। तो बॉयज़ के लिए मेरिट में सबसे पहले यूआर को देख लेते हैं, यूआर की कितनी रहेगी, और उसके बाद हम ओबीसी को भी देखेंगे, ओबीसी की कितनी रहेगी, और एसटी को देखेंगे, एसटी की कितनी रहेगी, और साथ में ईडब्ल्यूएस को देखेंगे, ईडब्ल्यूएस और एससी, ये कैटेगरी है दोस्तों, सभी कैटेगरी की हम मेरिट देखेंगे। और ये जो मेरिट है ये हमारा जो फोकस है ये फिजिकल के लिए है कि फिजिकल में कितने जाएंगे, फाइनल मेरिट क्या रहेगी ये हम बाद में देखेंगे अगर ऐसी बनती है कुछ, पर फिजिकल में कितने लोगों का सिलेक्शन होना है उसके बेस पर ही हम कितना नंबर आपके है जिससे पूरा फिजिकल में आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं एससी की आपको बता देता हूँ कि एससी में अगर आपके नंबर 58 प्लस है, 58 प्लस है तो आप कंफर्म है आपका फाइनल सिलेक्शन भी हो जाएगा। और मैं इसका बता देता हूँ, एससी में अगर 55 भी है आपके पास, मतलब 55 से 58 मार्क्स अगर आपके पास है तो आप निश्चिंत ही तैयारी कर लीजिए, ठीक है। 55, 58 मैंने बता दिया, फाइनल सिलेक्शन है 58 में, एससी में मैंने बता दिया, इससे ज़्यादा नहीं रहने वाली है। बट 55 भी अगर आपके पास है तो आप फिजिकल में ज़रूर जाइएगा। तो इसका मैंने बता दिया। ईडब्ल्यूएस क्योंकि उस टाइम जो ईडब्ल्यूएस फॉर्म है नया नया था तो मैं इसका ज़्यादा नहीं रखूँगा, इसका आपका वही रहेगा 58, इसमें अगर आपके पास 58 के आसपास है तो आप ज़रूर भागने में प्रैक्टिस करिए। और फाइनल का इसका भी मैं बता देता हूँ 60 के आसपास रहने वाला है, ठीक है। फाइनल जो है 60 के आसपास रहने वाला है। तो ये ई डब्ल्यू एस और एस सी की मेरिट है, 50 से 58 के बीच एस सी और ई डब्ल्यू एस 60 से 58 के बीच। एस टी का दोस्तों वही रहने वाला है, एस टी का 59 से 62 के बीच, ठीक है। एस टी का जो मेरिट है 59 से 62 के बीच अगर आपके मार्क्स है तो आप इसको देखेंगे कि आपका कंफर्म उसमें फिजिकल में नाम आएगा। और अगर 59 से ज़्यादा जाती है 62 तक जाएगी, इससे कम नहीं रहने वाली। ओबीसी वाला दोस्तों एक इम्पोर्टेंट जो है ओबीसी और यूआर, मुझे नहीं लगता कि यूआर और ओबीसी में ज़्यादा फ़र्क जाने वाला है, क्योंकि ओबीसी में जो छात्र है जहाँ तक मुझे लगता है काफ़ी इंटेलिजेंट छात्र है, और ओबीसी में कहीं ऐसा ना हो, जहाँ तक मैं सोच रहा हूँ कहीं टॉपर जो है हमारा ओबीसी से मिल सकता है, पूरी पूरे चांसेस है। और पहले भी ऐसा हुआ है और बहुत इंटेलिजेंट छात्र है ओबीसी में। तो ये मैं बॉयज़ की आप सभी को मेरिट बता रहा हूँ, ये ध्यान रखिएगा आप। और बॉयज़ में जो यूआर में है, यूआर में बॉयज़ में अगर मैं कहूँ तो आपके अगर 65 प्लस नंबर है, 65 प्लस नंबर है तो आप फिजिकल की प्रैक्टिस कर सकते हैं, 65 वाले फिजिकल की प्रैक्टिस कर सकते हैं जहाँ तक मुझे लगता है। और ओबीसी में भी दोस्तों वही है, अगर आपके पास 65 प्लस है तो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। यही रहने वाला है जहाँ तक मुझे लगता है यूआर, ओबीसी, एसटी, ईडब्ल्यूएस और एससी बॉयज़। ये बॉयज़ का मैंने आप सभी को बताया, ठीक है। और अब मैं आप सभी को गर्ल्स का बताऊंगा, इसी में गर्ल्स का जो मेरिट है वो भी आप सभी के बीच डिस्कस करा जाएगा। और गर्ल्स का भी मुझे नहीं लगता, खासकर ओबीसी गर्ल्स इस बार यूआर जो गर्ल्स है उसका शायद मुझे लगता है कम रहेगा, पर ओबीसी गर्ल्स का जो मेरिट है वो ज़्यादा जाने वाला है जहाँ तक मुझे लगता है। ओबीसी गर्ल्स का यहाँ पे 65 आप मान के चलिए, और अगर और कम होगी तो 63, 63 से 65 ओबीसी गर्ल्स। और यूआर की जो गर्ल्स है उनकी भी 63 से 65 रहने वाली है। एसटी में गर्ल्स 55 लगा सकते हैं आप, और जो ईडब्ल्यूएस है उसमें जो गर्ल्स की है वो मैं 52 लगाना चाहूँगा, 52, 53। इसका कारण ये है कि कहीं ना कहीं जो ये ईडब्ल्यूएस का जो कार्ड था वो काफ़ी लेट बना था, तो यही कारण है इसका। और एससी गर्ल्स 50 है मेरे अकॉर्डिंग, अगर आपके 50 नंबर है और एससी गर्ल्स है तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो ये दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग है, और इसका मैं रीज़न बता देता हूँ मैंने कहाँ से लिया है, क्योंकि ये तथ्यात्मक बिल्कुल भी नहीं है, मैं पहले ही बता देता हूँ। ये आप लोगों ने मुझे कहा कि आप इसकी वीडियो बनाइए, जितने आप सभी के पास मैसेज आए हैं सभी ने आपको नंबर बताए होंगे, तो जिस हिसाब से मुझे नंबर बताए गए हैं अब हो सकता है कुछ छात्र हमसे संपर्क में नहीं है, कुछ क्या काफ़ी छात्र है, चौबीस हज़ार छात्र है, इसमें से मुश्किल से हमारे संपर्क में ग्रुप के थ्रू हज़ार छात्र जुड़ते हैं, तेईस हज़ार छात्र हमसे बाहर है, तो इस संपर्क से तो ये कारण है कि जो छात्र है, पर हम इतना ज़रूर बताना चाहेंगे जो हमारे पास छात्र है वो छात्र पूरा एनसीईआरटी बेस पे जो हम हम जिसने हमसे पेड ग्रुप लिया था, एनसीईआरटी बेस उन्होंने पढ़ा है और उनको बहुत ज़्यादा हेल्प मिला है। जिन्होंने नहीं सुना हमारा अपना एनवायरनमेंट का जो था लगे रहे उस पर, तो हमने कहा था, पहले भी कहा था कि पिछली बार जो एनवायरनमेंट देने का मकसद था, उनका मकसद ही ये था कि पैसे अंदर लेके अपना सिलेक्शन करवा दो बच्चों का। लेकिन इस बार जो था वो सिलेबस के अकॉर्डिंग होना था, सिलेबस से बाहर कोई भी पेपर नहीं बनता है। अगर आप फेयरली करवा रहे हैं पेपर और यही दिखाता है कि आपने फेयरली बनाया है और सब कुछ फेयरली हुआ है, तो उसका कारण यही है कि सिलेबस के अकॉर्डिंग सब कुछ हुआ है। हाँ, बायो के कुछ क्वेश्चंस है, बायो में जो क्वेश्चंस है उसमें कुछ थोड़ा बहुत सिलेबस से बाहर है, शायद वहाँ के जो एक्सपर्ट है वो उस टाइप के नहीं रहे होंगे, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग तो एक्सपर्ट वही है, क्वेश्चन एक्सपर्ट वही है। अगर आप सिलेबस में से क्वेश्चन बनाते हैं और फिर आप उसमें मेरिट को डाउन रखते हैं, फिर इस वो मतलब किस बात का एक्सपर्ट है? अगर आप क्वेश्चन कहीं और से ला के रख रहे हो और आप उसमें सिलेबस में बड़ा बड़ा डाल रहे हो कि नाइन्थ और टेंथ आने वाला है, नाइन्थ टेंथ आने वाला है, और आप उसके बाद क्वेश्चन कहीं और से रखते हो, तो किस बात के एक्सपर्ट है? वो एक्सपर्ट नहीं हो, फिर फालतू में पैसे खा रहे हैं गवर्नमेंट के। हम नहीं मानते उन्हें एक्सपर्ट। एक्सपर्ट वही है जो सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए। अगर उसके बावजूद भी छात्र अपने नंबर ला रहा है, सौ ला रहा है, तो क्या बुरा है? हमें तो नहीं लगता इसमें कुछ बुराई है। आप एक छात्र क्या दस छात्र सौ ला रहे हैं तो उसमें क्या बुराई है? एक्सपर्ट तो वो है ना जो अपना बेस बना के जो सिलेबस है उसे दिखा के अपना वो क्या बोलते हैं क्वेश्चन बना रहे हैं और अच्छे बना रहे हैं। दस बच्चे सौ ला सकते हैं, सारे बच्चे सौ थोड़ी ला सकते हैं। अगर सारे बच्चे सौ ला रहे हैं फिर फिर भी मैं ये बताऊंगा कि एक्सपर्ट में कुछ कमी है। तो ये देखना चाहिए, uksssc को भी देखना चाहिए, अगर सिलेबस से बाहर पेपर आता है तो उन्हें बताना चाहिए कि भाई इस ये किस बात के एक्सपर्ट हो तुम, और क्या तुम्हारे को उनके, मुझे तो लगता है उनके नॉलेज पे ही संशय होना चाहिए कि तुमने नाइन्थ और टेंथ की बुक उठाई भी थी, कहाँ से देख के तुम क्वेश्चन डाल रहे हो भाई। जो क्वेश्चन नाइन्थ और टेंथ में है ही नहीं, तुम उसको कैसे नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस में डाल रहे हो, या तुम्हारे पास सिलेबस मुंह के सामने है ही नहीं है जो तुम बिना देख के क्वेश्चन डाल रहे हो। तो मान के चल सकते हैं, चलो फिर भी तुम्हारी एक मेंटेलिटी है पाँच से दस क्वेश्चन बाहर से ऐसे डालने हैं तो पाँच क्वेश्चन बाहर डाल दो, मेरिट खुद ही डाउन हो जाती है। पर इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप दस से पंद्रह क्वेश्चन बाहर से डाल रहे हो, तो ये अच्छा नहीं है। मैं पहले भी इस चीज़ पे डिस्कस कर चुका हूँ और मैंने ये बात आगे भी रखी थी uksssc के समक्ष कि अगर वो एक्सपर्ट है तो वो अपना एक्सपर्ट जो है उसमें दिखाए और जो पेपर है वो सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए और उसमें मेरिट डाउन करके दिखाए। ये नहीं है कि आप कहीं से भी डाल रहे हो क्वेश्चन और फिर एक्सपर्ट आपको बोला जाएगा। वो किस बात के एक्सपर्ट है मुझे समझ में नहीं आता है, ठीक है। लेकिन फिर भी सिलेबस के अकॉर्डिंग था, एट्टी परसेंट मैं मान सकता हूँ और एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग ही था। तो उनके लिए मैं बताना चाहूँगा कि आप अगली बार जो भी साइंस का एग्ज़ाम होता है।